Good morning class fifth. आज हम आपकी एनसीईआरटी मैरी गोल्ड से यूनिट टू का चैप्टर टू पढ़ेंगे, टीम वर्क। टीम वर्क में एक समूह, टीम बनाते हैं ना, कोई भी खेल खेलने के लिए हम समूह बनाते हैं, तो वही होता है हमारा टीम वर्क। देख लीजिए क्रिकेट है, क्रिकेट में हमें कितने खिलाड़ी चाहिए? इलेवन। एक या दो मिलके क्रिकेट खेल, एक आदमी मिलके क्रिकेट खेल सकता है अकेला? नहीं खेल सकता। हॉकी है, एक बंदा हॉकी खेल सकता है। फुटबॉल है, सारे वर्क, सारे प्ले कैसे होते हैं? सारे खेल टीम के द्वारा होते हैं। ये सबका टीम वर्क होता है। Do you like to work and play with other? आप, क्या आपको भी दूसरों के साथ मिलकर काम करना और खेलना पसंद है? Let's sing and dance. चलो ये इस पोएम को गाते और नाचते हैं। Team work, team work, together we can make our dream work. Team work मैंने आपको बता दिया, समूह द्वारा मिलकर प्रयास करना। एक समूह बनाकर ही हम क्या कर सकते हैं? मिलजुल कर अपने सपनों को पूरा कर सकते हैं। Then we will share the joy of what we have done. तब हम जो हमें खुशी होती है, अगर हम क्रिकेट खेलते हैं ग्यारह लोग तो अकेला आदमी खुश नहीं होएगा, जीतेंगे तो सारे ही खुशी होते हैं, तो खुशियाँ ग्यारह लोगों में बढ़ जाती हैं। तो then we will have the joy of what we have done. Team work everyone. ये सबका टीम वर्क होता है, किसी अकेले बंदे की जीत नहीं होती, पूरे ग्यारह खिलाड़ियों की भी वो जीत होती है क्रिकेट में, हॉकी में, वॉलीबॉल में, जितने भी गेम होते हैं सबका टीम वर्क होता है, सब एफर्ट लगाते हैं जीतने के लिए। It's fun to shoot the basketball through the hoop. कितना मज़ा आता है जब हम बास्केटबॉल को उस हुप में, हुप मतलब रिंग, जो ऊपर रिंग बना होता है ना, उसमें डालते हैं। जब कोई हमें बॉल पास करेगा तभी तो हम उसमें डालेंगे, वो लकड़ी का या लोहे का बना होता है। But if if nobody passes then nobody shoots. अगर कोई पास ही नहीं करेगा तो बॉल तो, तो शूट कैसे करेंगे? Then the relay race just can't go on. Relay relay race क्या होती है? ये एक खेल है, इसमें चार खिलाड़ी भागते हैं, लकड़ी या लकड़ी या ट्यूब को लेकर और उस बॉल को मारते हैं। बैटन मीन्स लकड़ी का डंडा। We are the part that make up the whole. हम सब पार्ट हैं, हम सारे मिलके क्या बनते हैं? पार्ट करते हैं, हम हिस्सा लेते हैं। And we have got our eyes on a common goal. और हम सबकी आंखें किस पे होती हैं? उस गोल पे होती हैं कॉमन। सबका कॉमन गोल होता है जीतना, मारना, जैसे बॉल को हिट करना sometimes it can be big plus ये कभी कभी एक हमारे लिए बहुत बड़ा प्लस हो जाता है। When a you और अ मी बिकम्स अस जब तुम और मी, मैं मिलके क्या मानते हैं? हम। टीम वर्क की भावना से खेलते हैं। इसको लिखिए जैन निग्रो ने। क्लास फिफ्थ आप क्या करेंगे? कॉपी में आज की डेट डालेंगे, हेडिंग डालेंगे, यूनिट टू टीम वर्क और ये पूरी पोयम लिखेंगे। और आज ही के आज ही ये पूरी तो लिखेंगे और आज ही के आज ही one two three four five four five six seven eight eight line आप आज याद करके मुझे वॉइस मेल में भेजेंगे रिकॉर्डिंग। देखिए, इसका न्यू वर्ड देखिए। टीम वर्क मतलब combined effort of a group समूह के द्वारा किया गया सामूहिक प्रयास। हुक मतलब वुडन और आयरन रिंग बताया था ना मैं, लकड़ी या लोहे का रिंग जो बनाता है जिसमें हम बॉल डालते हैं। पासेस मीन्स मूव अराउंड एक दूसरे को पास करना। Relay race race between teams of teams of which each person does part of the distance. Relay race चार खिलाड़ी होते हैं जो थोड़ी थोड़ी दूरी पे खड़े होते हैं और उनको पास करनी होती है। बैटन मीन्स शॉर्ट ट्यूब, छोटी ट्यूब होती है और लकड़ी होती है जो कि रिले रेस रिले रेस में यूज़ होती है। Complete the following sentence. If nobody passes the ball in a basketball game तो क्या होता है? Then you can't shoot the ball in a basket. अगर कोई आपको बास्केटबॉल गेम में कोई बॉल ही नहीं पास करेगा तो आप शूट कैसे करोगे बास्केट में? In a relay race if no one passes the baton then relay race में अगर कोई बैटन ही पास नहीं करेगा तो क्या होगा? Relay race can't go on. ठीक है। Think and write, name the team members needed for the following. एक टीम मेंबर टीम मेंबर के नाम लिखने हैं, ठीक है। To play cricket we need, cricket खेलने के लिए हमें क्या क्या चाहिए? बैट्समैन चाहिए, बॉलर चाहिए, फील्डर चाहिए, कोचेस चाहिए, ठीक है। To make a film we need, film बनाने के लिए हमें क्या चाहिए? प्रोड्यूसर चाहिए, डायरेक्टर्स चाहिए, एक्टर्स चाहिए, कैमरामैन चाहिए और etcetera. To run a good school we need, एक अच्छे स्कूल को चलाने के लिए हमें क्या चाहिए? सबसे पहले principal, teachers, students, peon, E T C. To run a restaurant we need, एक रेस्टोरेंट चलाने के लिए हमें क्या चाहिए? Manager, cooks, waiters, E T C. ठीक है, ये पिक्चर कंपोजिशन है, ये देखिए picture. Look at the picture and answer the question in one sentence. एक सेंटेंस में आंसर देना है। Using the word clues given in box. In word clues को यूज़ करना है। देखिए plumber, painter, mason, electrician, labourer, carpenter, gardener.
क्वेश्चन है who is laying the bricks bricks कौन रख रहा है? कौन लगा रहा है ईंटें? ये मजदूर। मजदूर को इंग्लिश में क्या कहते हैं? Mason. Mason is laying the bricks. Second question है who is holding the ladder सीढ़ी किसने पकड़ी है? पिक्चर में देखो। सीढ़ी इसने पकड़ी है ना? इसको क्या है ये? लेबरर। लेबरर मीन्स मजदूर। मैसून मीन्स मिस्त्री होता है सॉरी मैंने आपको गलत बोला। मैसून मिस्त्री होता है। मिस्त्री घर बनाता है ना? तो who is holding the ladder ladder किसने पकड़ा है? Labourer is holding the ladder okay who is the man on the ladder अब सीढ़ी पे कौन है? कौन है सीढ़ी पे कौन चढ़ा हुआ? ये इलेक्ट्रिशियन देखो, बिजली का काम कर रहा है ना तो। Electrician is the man on the ladder fourth is making the door दरवाज़ा कौन बना रहा है? पिक्चर में देखिए, ये देखो। दरवाज़ा बना रहा है ना कौन? कारपेंटर बनाता है। तो आंसर है carpenter is making the door. यह सब में फुल स्टॉप आएगा। Who is painting the wall wall कौन पेंट कर रहा है देखिए। कौन पेंट करता है? पेंटर बाकी क्वेश्चन में से is painting the walls full stop. आज का काम आज ही कर देना फिफ्थ क्लास। और जो मैंने ये टीम वर्क पोयम है इसको दी है, इसकी एट लाइंस आपको वॉइस मेल में भेजनी है याद करके। आप याद करेंगे, किसी की हेल्प लेंगे, मम्मी की, बहन भाई की, किसी की भी, पापा की हेल्प लेंगे, उन कहेंगे आप मेरी आवाज़ रिकॉर्ड करो और मैं बोल रहा हूँ। खुद भी कर सकते हैं आप ये काम। आज का काम आज ही करके दिखा देना। Best of luck, do your work with neat and clean handwriting.